बृहन्मुंबई महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफ़ीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ।
प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये है हमारी उर्दू कुमार भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम पढ़ने वाले हैं एक गज़ल। आज हम जो गज़ल पढ़ने वाले हैं वो है गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। लेकिन उससे पहले एक अहम बात, हिंदी ज़बान की एक कहावत है, जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। यानी सूरज जहाँ नहीं पहुँच पाता, शायर अपनी सोच और तख़य्युल की मदद से वहाँ पहुँच जाता है। शायरी में इंसान, ज़िंदगी और कायनात के बारे में अजीबो गरीब ख़यालात मिलते हैं, जो हमें महसूसात की एक अलग दुनिया में ले जाते और गौर व फ़िक्र पर आमादा करते हैं। फ़ानी बदायूनी की इस गज़ल में भी ऐसी ही बसीरत अफरोज़ बातें बयान की गई हैं। गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। जान पहचान। फ़ानी का असल नाम शौकत अली ख़ान था। वो अठारह सौ उनासी में उत्तर प्रदेश के ज़िला बदायूं में पैदा हुए। बरेली कॉलेज से बीए पास करने के बाद वो कुछ अरसे तक मुदर्रिस रहे। बाद में मुलाज़मत तर्क करके अलीगढ़ में एम ए ओ कॉलेज, मौजूदा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एल एल बी की डिग्री हासिल की।
1932 ईस्वी में महाराजा किशन प्रसाद की दावत पर हैदराबाद पहुँचे। वहाँ एक सरकारी स्कूल में हेडमास्टर हो गए। 1941 में हैदराबाद में उनका इंतकाल हुआ। फ़ानी की शायरी में दर्द व गम के मज़ामीन की कसरत के सबब फ़ानी को यासियत का इमाम कहा जाता है। इरफानियात फ़ानी, विजदानियात फ़ानी और बाक़ियात फ़ानी उनके शेरी मजमुए हैं। प्यारे बच्चों, अब हम गज़ल नंबर चार पढ़ेंगे, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। आइए समाअत फरमाएँ। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का। एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का, एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का, खल्क कहती है। अगला शेर समाअत फरमाए। एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, एक मुअम्मा है समझने का ना समझाने का, ज़िंदगी का को है ख्वाब है दीवाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया इसी वीराने का। अगला शेर समाअत फरमाए। हम पढ़ रहे हैं गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी।
शेर समाअत फरमाएं। ज़िंदगी भी तो पशेमा है यहाँ ला के मुझे, ज़िंदगी भी तो पशेमा है यहाँ ला के मुझे, ज़िंदगी भी तो पशेमा है यहाँ ला के मुझे। ढूंढती है कोई हीला मेरे मर जाने का, ढूंढती है कोई हीला मेरे मर जाने का। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का। एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का। आइए अगला शेर समाअत करें। आज हम पढ़ रहे हैं गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। शेर समाअत फरमाए। तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग, तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग, तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग। आओ देखो ना तमाशा मेरे गम खाने का, आओ देखो ना तमाशा मेरे गम खाने का। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का। अगला शेर समाअत फरमाएं। आज हम पढ़ रहे हैं गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। शेर समाअत फरमाएं।
दिल से पहुंची तो है आँखों में लहू की बूंदें, दिल से पहुंची तो है आँखों में लहू की बूंदें, दिल से पहुंची तो है आँखों में लहू की बूंदें। सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का, सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया इसी वीराने का। आइए अगला शेर समाअत फरमाएं। हम पढ़ रहे हैं गज़ल नंबर 4, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। शेर समाअत फरमाएं। हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी। ज़िंदगी नाम है मर मर के जिए जाने का, ज़िंदगी नाम है मर मर के जिए जाने का। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का। एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का, उसी वीराने का, उसी। प्यारे बच्चों, अभी हमने अपनी टूटी फूटी आवाज़ में आपको गज़ल सुनाई। आइए अब हम अशआर की तशरीह करते चलते हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। शेर है फ़ानी बदायूनी की गज़ल हम पढ़ रहे हैं। शेर है, कि खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया इसी वीराने का। तो शायर कहता है कि ये दुनिया इस कायनात में एक गोशे की तरह है और इसलिए शायर ने दिल को कायनात से ताबीर किया है। वो कहता है कि ऐ मेरे महबूब, दुनिया के लोग जिसे तेरे दीवाने का दिल कहते हैं, दरअसल वो एक वीराना है, एक उजाड़ और गैर आबाद जगह है जो तमाम तर जज्बात और एहसासात से आरी है, ज़ी रूह से खाली है और ये दुनिया इसी वीराने का एक गोशा है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले शेर की तशरीह समाअत फरमाएं। शेर है, एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। इस शेर में शायर ने ज़िंदगी को एक ख्वाब से ताबीर किया है। शायर ने ज़िंदगी को ख्वाब बताया है, ख्वाब जिसकी कोई हकीकत नहीं होती, और ख्वाब भी एक ऐसे दीवाने का कि जिसका दिमाग सही नहीं है, और फिर ऐसे शख्स के ख्वाब की क्या हकीकत हो सकती है।
वो ज़िंदगी के राज कैसे समझ सकता है? उसके लिए ज़िंदगी की हकीकतों को जानना एक बहुत ही मुश्किल काम है और ये एक मुअम्मा है जिसे ना समझा जा सकता है और न ही समझाया जा सकता है। आइए अगले शेर की तरफ बढ़ते हैं। हम पढ़ रहे हैं गज़ल नंबर चार, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। अगले शेर की तशरीह। ज़िंदगी भी तो पशेमा है यहाँ ला के मुझे। ज़िंदगी भी तो पशेमा है यहाँ ला के मुझे। ढूंढती है कोई हीला मेरे मर जाने का। ढूंढती है कोई हीला मेरे मर जाने का। शायर कहता है कि मुझे आलम अदम से आलम वजूद में लाकर ज़िंदगी खुद पशेमान है, शर्मिंदा है, नादिम है। ज़िंदगी को मेरा वजूद बेकार महसूस होने लगा है और वो चाहती है कि मैं आलम वजूद से मुल्क अदम लौट जाऊं। इसलिए अब वो मेरे मरने का कोई बहाना ढूंढ रही है, कोई हीला ढूंढ रही है, यानी कोई बहाना ढूंढ रही है। ज़िंदगी मेरे मरने यानी शायर के मरने का कोई बहाना ढूंढ रही है। आइए अगले शेर की तरफ बढ़ते हैं। गज़ल नंबर चार, शायर फ़ानी बदायूनी। तशरीह शेर है, तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग, तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग, आओ देखो ना तमाशा मेरे गम खाने का। आओ देखो ना तमाशा मेरे गम खाने का। शायर कहता है कि आफत नागहानी यानी अचानक आने वाली आफत के वक्त अगर अपनों का साथ मिल जाए तो हिम्मत बढ़ जाती है, हिम्मत बंध जाती है और इंसान हालात का मुकाबला कर सकता है। मगर जब अपने भी मुंह मोड़ लें तो इंसान टूट जाता है। कुछ ऐसी ही कैफियत को शायर ने अपने अंदाज में शेर में बयान किया है। उसके अफराद खाना उसकी मुखालफत पर उतर आए हैं। उसके जो अपने हैं, रिश्तेदार हैं, शायर की मुखालफत पर उतर आए हैं और शायर का घर मातम कदा बना हुआ है। घर में चीख पुकार मची हुई है और एक अजीब सा तमाशा हो रहा है। शायर बड़े दुख भरे लहजे में कहता है कि तुमने कभी घर को रंग बदलते हुए देखा है? आसमान का रंग बदलना उर्दू शायरी में ज़रबुल मसल बन चुका है। कहावत है आसमान का रंग बदलना, मगर घर का रंग बदलना ये शायर का अपना अनोखा ख़याल है। वो लोगों से कहता है कि आओ और मेरे घर का तमाशा देखो, मेरे गम खाने का तमाशा देखो, यानी मेरे घर के जो हालात हैं, जो शायर के ख़िलाफ़ हैं, लोग उसकी मुखालफत पर उतर आए हैं, उस उसके अपने अफराद खाना शायर की मुखालफत मुखालफत पर उतर आए हैं। तो ऐसे में शायर ख़ुद लोगों से कहता है कि आओ मेरे गम खाने का, मेरे घर का तमाशा देखो।
आइए अगला शेर हम पढ़ने जा रहे हैं, समाअत फरमाएं। गज़ल नंबर चार, फ़ानी बदायूनी, शेर की तशरीह। दिल से पहुंची तो हैं आँखों में लहू की बूंदें, दिल से पहुंची तो हैं आँखों में लहू की बूंदें, सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का, सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का। शायर की आँखों में लहू की बूंदें दिल से पहुंची हुई हैं और इसी तरह शीशे से पैमाने में शराब उंडेली जाती है तो वो पैमाना भी सुर्ख दिखाई देता है। यानी जो सिलसिला दिल से आँखों का है वही मामला शीशे से पैमाने का है। तो शायर कहता है कि गम रोज़गार ने उसको इस कद्र रंजीदा खातिर किया है कि उसका दिल खून हो रहा है और आंखें खून के आंसू रो रही हैं। इसलिए शायर ये कहना चाहता है कि मेरी आंखों की सुर्खी शराब की मरहून मिन्नत नहीं है, शराब की मोहताज नहीं है, बल्कि इस खून होते हुए दिल की बदौलत है जो गमहाए रोज़गार का मारा हुआ है। इस शेर में सनत इस्तिआरा इस्तेमाल हुई है। आइए अगले शेर की तरफ बढ़ते हैं। मक्ता आखिरी शेर गज़ल का, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उस शेर को मक्ता कहते हैं। हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का।
ये जो मिसरा है, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का, और ये शेर पूरा का पूरा एक मुअम्मा है समझने का ना समझाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। तो फ़ानी बदायूनी का ये मिसरा, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का और ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का, या फिर एक मुअम्मा है समझने का ना समझाने का। तो ये एक शेर और ये एक मिसरा, ये दरअसल एक कहावत की शक्ल इख्तियार कर गया है और कई मज़ामीन में ये इस्तेमाल किया जाता है, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का, या एक मुअम्मा है समझने का ना समझाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। बहुत मशहूर मिसरे हैं फ़ानी बदायूनी के। तो आइए समाअत फरमाएँ। हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का। शायर कहता है कि ज़िंदगी और मौत के दरमियान का फासला हर ज़ी रूह का अरसा हयात होता है। ज़िंदगी और मौत के दरमियान का जो फासला है, दरअसल वही ज़िंदगी का अरसा माना जाता है। तो ये जो अरसा हयात है वो उम्र के साथ घटता जाता है, है ना। हर साल सालगिरह मनाते हैं लोग, खुशी मनाते हैं, लेकिन अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि भाई सालगिरह की खुशी ठीक है, लेकिन ज़िंदगी का अरसा हयात का एक साल भी कम हो गया है, है ना। आपने अक्सर ऐसा लोगों को कहते हुए सुना होगा। तो उम्र के साथ ये अरसा हयात घटता जाता है और एक वक्त ऐसा आता है जब तारे नफस का सिलसिला टूट जाता है और वो दुनियावी आलाइश से आज़ाद हो जाता है। शायर कहता है कि हर सांस गुजरी हुई उम्र की मैयत है। उम्र गुजरती जाती है और इंसान मौत से करीब होता जाता है। इस शेर में शायर ने यही कहा है। और इस अरसे हयात में उसे बेशुमार मसाइब और तकलीफ़ों को, मुश्किलों को झेलना पड़ता है। तकलीफ़ें, सूबतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं।
उसके लिए ज़िंदगी कभी राहत अफ़ज़ा होती है तो कभी रूह फरसा, यानी कभी आरामदेह होती है तो कभी तकलीफ़ देह होती है। वो रोज़ मरता है और रोज़ जीता है। इसलिए शायर ने कहा है कि ज़िंदगी नाम है मर मर के जिए जाने का। शायर मर मर के जीने को ज़िंदगी का नाम देता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला शेर है, प्यारे बच्चों, अब हम कुछ मश्की सरगर्मियां करेंगे। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। सबसे पहले हम फ़ानी बदायूनी से मुताल्लिक़, इस गज़ल के शायर फ़ानी बदायूनी से मुताल्लिक़ रवा खाका मुकम्मल करेंगे। रवा खाका आप देखिए, अठारह सौ उनासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश के ज़िला बदायूं में पैदा हुए। फ़ानी बदायूनी अठारह सौ उनासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश के ज़िला बदायूं में पैदा हुए। उसके बाद है सन 1932 ईस्वी में महाराजा कृष्ण प्रसाद की दावत पर वो हैदराबाद पहुँचे। उसके बाद है सन 1941 ईस्वी में हैदराबाद में उनका इंतकाल हुआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब शायर से मुताल्लिक शब की खाका मुकम्मल करना है। शायर का नाम आप जानते हैं फ़ानी बदायूनी। इस खाके को हम मुकम्मल करेंगे। नाम शायर का आप जानते हैं फ़ानी बदायूनी, लेकिन उनका असल नाम है शौकत अली ख़ान। फ़ानी बदायूनी का असल नाम शौकत अली ख़ान।
अब तखल्लुस, उनका तखल्लुस क्या है? फ़ानी। शौकत अली ख़ान फ़ानी। इसी तरह से डिग्री उन्होंने जो हासिल की, तालीम एल एल बी, और हेडमास्टर हुए वो 1932 ईस्वी में हेडमास्टर के ओहदे पर फायज़ हुए। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। गज़ल नंबर 4, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। फ़ानी बदायूनी के शेरी मजमुए इरफानियात फ़ानी, विजदानियात फ़ानी और बाक़ियात फ़ानी। फ़ानी बदायूनी के तीन शेरी मजमुए हैं। नंबर एक इरफानियात फ़ानी, नंबर दो विजदानियात फ़ानी, नंबर तीन बाक़ियात फ़ानी। आगे बढ़ते हैं। गज़ल नंबर 4, जिसके शायर हैं फ़ानी बदायूनी। एक शेर लिखना होता है हिदायत के मुताबिक, तो मतला मतला लिखना है। तो आप जानते हैं कि किसी भी गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है। किसी भी गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है और आखिर में जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको मक्ता कहते हैं। पहला शेर मतला और तखल्लुस वाला आखिरी शेर मक्ता कहलाता है। यहाँ हमको मतला लिखना है। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है दुनिया, एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
हिदायत के मुताबिक शेर लिखना है और अब आपको लिखना है हुस्न मतला। हुस्न मतला से मुराद गज़ल का दूसरा शेर जिसके दोनों मिसरों में रदीफ़ काफ़िया होते हैं। पहले शेर की तरह दूसरे शेर में भी रदीफ़ और काफ़िया दोनों मिसरों में होते हैं, तो ऐसे शेर को हुस्न मतला कहते हैं। एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, ज़िंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। यह है इस गज़ल का हुस्न मतला। आगे बढ़ते हैं। गज़ल नंबर चार, फ़ानी बदायूनी। हिदायत के मुताबिक शेर लिखना है। अब आपको लिखना है मक्ता। इस गज़ल का मक्ता, ऐसा शेर जो आखिर में आए और जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, उस शेर को कहते हैं मक्ता। हर नफस उम्र गुज़श्ता की है मैयत फ़ानी, ज़िंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का। आइए आगे बढ़ते हैं। हिदायत के मुताबिक शेर लिखना है। यहाँ लिखना है इस्तिआरा। इस गज़ल में कौन सी सनत इस्तेमाल की गई? सनत इस्तिआरा, जैसे दिल से पहुँची तो हैं आँखों में लहू की बूंदें, सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का। सनत इस्तिआरा।